नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों लेटेस्ट न्यूज़ है जिसके बारे में हम आज आपसे डिस्कस करेंगे। जैसा कि मैं बता चुका हूं आपको, ये अभी तक जितने भी KYC Atomy इंडिया में चल रही है, 22 जून से KYC चल रही है, जैसा कि सभी लीडर्स को पता है। और 22 जून से जो Atomy इंडिया है उसकी ऑफिस की तरफ से गाइडलाइन जारी की गई थी कि Adhar Card से जिसका नंबर Link है, मोबाइल नंबर, उनका ऑटो वेरिफिकेशन, सारी चीज़ें अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट किया था। लेकिन अभी क्या है कि कुछ बग आ गया था सिस्टम के अंदर, कुछ टेक्निकल इश्यू आ गए थे, जिसके कारण ओटीपी वेरिफिकेशन में और वेबसाइट में कुछ बग चल रहा था, तो उसको अभी रिमूव कर दिया गया है। और 9 जुलाई से, यानी कि आज से Atomy इंडिया के अंदर KYC का जो प्रोसेस है वो चेंज कर दिया गया है, ठीक है। और जैसे जितने भी मेंबर्स हैं हमारे Atomy को फेसबुक में के थ्रू, मैसेंजर के थ्रू और कस्टमर केयर कॉल के थ्रू, तो जितने भी मैसेज Atomy ऑफिस को दिए गए हैं, सुझाव दिए गए हैं, और काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी, और वो प्रॉब्लम अभी Atomy इंडिया ने संज्ञान लेते हुए इसके ऊपर काम किया है। और अभी 9 जुलाई से Adhar Card को आप अपलोड कर सकते हो KYC के लिए। Adhar Card का front page and back page और ओटीपी का जो ऑप्शन था वो ख़त्म कर दिया है 9 जुलाई से, ठीक है। तो अभी आप अपनी टीम की KYC जितना जल्दी हो सके वो कंप्लीट कीजिए। 14 नवंबर 2019 के बाद जिन लोगों ने पैन कार्ड वेरिफिकेशन करवा रखा है उन लोगों को Aadhaar card front and back आप अपलोड कर सकते हैं आईडी प्रूफ वेरिफिकेशन में, या वोटर आईडी का फ्रंट एंड बैक अपलोड कर सकते हैं, या ड्राइविंग लाइसेंस या पासपोर्ट का फ्रंट एंड बैक, और उसका नंबर डालना है। जो भी डॉक्यूमेंट आप वहाँ पे अपलोड करोगे उसका नंबर डालना है। फिर Atomy आपका जो आईडी प्रूफ है वो मैनुअली वेरीफाई करेगी। तो मैनुअली वेरीफाई करने में 3 दिन, 4 दिन, 5, 7, 10 जितना भी दिन लगेगा Atomy अपने आपको ऑफिशियली इन्फॉर्म करती रहेगी। जैसा कि 9 जुलाई कल की हमारी अपडेट थी कि 3 जुलाई तक जिन लीडर्स ने एड्रेस आईडी प्रूफ वेरिफिकेशन में 3 जुलाई तक जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे, वो चाहे वोटर आईडी हो, लाइसेंस हो, पासपोर्ट हो, उनका वेरिफिकेशन Atomy इंडिया की तरफ से कंप्लीट हो चुका है। और जो 3 जुलाई के बाद का इन्फॉर्मेशन है और आज के बाद भी जो लोग मैक्सिमम लोग Adhar Card अपलोड करेंगे, ठीक है। तो आपका KYC कंप्लीट हो गया है या नहीं है Atomy आपको बताएगी। जितना जैसे ही कंप्लीट होता है, एक एक वीक का ये अपडेट देते रहते हैं, तो जैसे ही आपकी आईडी का नंबर आएगा तो वो आपकी आईडी जल्दी से वेरीफाई कर दी जाएगी। जितना भी दिन लगेगा, और जल्दी से जल्दी हो रहा है अभी आजकल, ठीक है। तो आप अभी चूकिए मत, अपनी टीम को बोलिए Adhar Card अपलोड कीजिए, सभी लोग KYC कंप्लीट कीजिए जितना जल्दी हो सके उतना। और जैसे ही आपकी KYC कंप्लीट होती है Atomy आपको ऑफिशियली अनाउंस करेंगी फेसबुक ग्रुप के ऊपर, ओके, कि इतने तारीख तक की KYC हमने कंप्लीट कर दी है। तो आपको लॉगिन करके चेक करना है सेंटर में, अगर वो मैसेज नहीं आए जो स्क्रीन के ऊपर दिखाया गया है तो समझ लो आपकी KYC हो गई हो, और एडिट माई अकाउंट पे जाके आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे तीन जुलाई 2020 तक voter ID, drive licence, passport का यूज़ करके जिन लोगों ने Migration का वेरिफिकेशन किया गया उनका कंप्लीट हो चुका है। और आपको चेक करना है तीन जुलाई से पहले अगर आपने अपलोड किया है तो लॉगिन करना है। लॉगिन करने के पश्चात अगर सेंटर में ये पॉपअप आए तो आपका कंप्लीट नहीं हुआ है, तो आप कस्टमर केयर को कॉल करके बात कीजिए क्या प्रॉब्लम है, ठीक है। अगर किसी का वेरिफिकेशन हो गया है, आप लॉगिन करते हो सेंटर में ये मैसेज नहीं आता है आपके पास, तो समझ लीजिए कि आपका हो गया है, जिस प्रकार से सेंटर में दिखाई दे रहा है ये पॉपअप। ओके, तो ये नहीं आता है। आप जब लॉगिन करते हैं आपके स्क्रीन के सेंटर में ये मैसेज अगर रिफ्लेक्ट नहीं करता है तो आपका Migration हो गया है। अगर ये मैसेज आ रहा है तो आपका Migration कंप्लीट नहीं हुआ है। आप कस्टमर केयर में कॉल कीजिए, आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे और उससे पहले जो डिटेल डाली थी रजिस्ट्रेशन के वक्त वो मैच कर रही है कि नहीं, कुछ इश्यू हो सकता है तो वो कस्टमर केयर आपको बताएगा, डायरेक्ट आप कॉल कीजिए उनको, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं तो जो आपको बताया गया है, तो इसके ऊपर आप काम कीजिए और आप अपनी टीम को भी बताइए, ठीक है। और आज थोड़ा कुछ सर्वर के ऊपर दिक्कत आ रही थी, Adhar Card जो लोग अपलोड कर रहे थे तो उसका जो जो दिक्कत आएगी कंपनी आपको बता देगी, और ये बग को शायद जैसे ही नेक्स्ट अपडेट आएगी तो वो कंप्लीट हो जाएगा, तो आप स्टार्ट कीजिए। काफ़ी लोग आज अपलोड भी कर चुके हैं, जो अपलोड कर चुके हैं उनका अपलोड हो गया है और आप वेट कीजिए, जैसे Atomy आपका Migration कंप्लीट होता है इन्फॉर्म करेगी आपको, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको वेट करना है। और Address Proof वेरिफिकेशन में आप Adhar Card यूज करना शुरू कर सकते हैं, और कोई भी अपडेट आती है तो हम आपको बताएंगे। अगर कुछ दिक्कत आ रही है तो आप Adhar Card अपलोड मत कीजिए, अगर ईजिली हो रहा है तो कर दीजिए, और जैसे ही ये बग निकल जाएगा सिस्टम के अंदर से फिर आपको इसके बारे में भी इंफॉर्मेशन दी जाएगी कंपनी की तरफ से। तो कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप कस्टमर केयर में डायरेक्ट कॉल कीजिए, ओके। जैसे कस्टमर केयर में भी टेक्निकल जो साइट के ऊपर टेक्निकल बग आ रहा है उसके बारे में Atomy आपको एडवांस में इन्फॉर्म कर देती है कि हमारे सिस्टम में ये प्रॉब्लम चल रही है, तो आपको होल्ड करना है चार पाँच घंटे सात घंटे के लिए, ठीक है। अगर अपलोड हो रहा है तो ठीक है, अपलोड नहीं हो रहा है तो आपको होल्ड करना है वहाँ पे, और डायरेक्ट आप कस्टमर केयर को कॉल करके बताइए ये प्रॉब्लम आ रही है, तो कस्टमर केयर की तरफ से आपको सही जानकारी दी जाएगी, ओके। और जो Atomy इंडिया ऑफिशियल का जो फेसबुक ग्रुप है वो आप कंटिन्यू फॉलो कीजिए, इसके अंदर सारी ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आएगी और इसको आपको फॉलो करना है यहाँ, ठीक है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए ताकि आपकी टीम में लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जो है Atomy इंडिया के बारे में टाइम टू टाइम मिलते रहे दोस्तों, ठीक है। और ये कल का अपडेट था, इसमें बिल्कुल क्लियरली मेंशन कर रखा है उन्होंने कि 9 जुलाई से हम लोग Adhar Card का यूज़ कर सकते हैं और आज 9 जुलाई है, तो कुछ टाइम के लिए कुछ सिस्टम में बग आया था उसके बारे में कंपनी ने बताया, जैसे दूर होता है उसके बारे में अपडेट करेगी कंपनी। और जो लोग आज Adhar Card अपलोड कर चुके हैं उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप वेट कीजिए, आपका Adhar Card अपलोड हो चुका है तो वेट कीजिए पाँच सात दिन, आपका जैसे कंफर्मेशन मिलेगा Atomy इंडिया ऑफिस की तरफ से तो आपको बताया जाएगा, या फिर कल आप कस्टमर केयर में कॉल करके बात कर सकते हैं, ठीक है। तो आप जो भी चीज़ें हैं कस्टमर केयर में कॉल करके बात कर सकते हैं, ये कस्टमर केयर का नंबर दिया गया आपको। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपनी टीम में शेयर कीजिए ताकि आपकी टीम की मैक्सिमम KYC एक टाइम के अंदर कंप्लीट हो जाए। और ये वीडियो देखने के लिए सभी का थैंक यू वेरी मच दोस्तों।